नमस्कार मैं डॉक्टर अजय कुमार गोतम सह आचार्य प्राणी सास्त्र विभाग राजकी बांगण महावित्याले डीडवाना जिलार नागोर बियस्सी पार्ड फर्ष्ट जुलोजी के पेपर सेकेंड सेल बालोजी एंड जेनेटिक्स कोशी का विज्ञान एवं अनुवान्शी की प्रश्न पत्र के जो कि महारशी द्यानां सरस्वती विश्विद्याले अजमेर के पाठिक्रम के अंतरगत सम्मिलित है के अंतरगत उत्परिवर्तन या मिउटेशन विसएपर डिसकस कर रहू हूं उत्परिवर्तन क्या होता है? उत्परिवर्तन आनुवानशिक पदार्थ में होने वाले आकस्मिक वन्शागती के योगी परिवर्तन होते हैं आनुवाशिक पदार्थ अर्थात क्रोमसोंस में इस्थित DNA में है, DNA के अंदर भी कहां, nitrogen basis के क्रम में अचानक होने वाले परिवर्थन को उत परिवर्थन कहते हैं, Somatic Cells या काइक कोशिक आओं में होने वाले परिवर्थन वनशागत नहीं होते, मतलब एक generation से दुसरे generation में नहीं जाते, किन्तु जनन कोशिक आओं में अर्धुशूत्री विभाजन के दोरां, अर्थात Meosys जिसमें कि क्रोमसोंस के संख्या विभाजन के उपरांद आधी रह जाती है अर्दुसुत्री विभाजन के दोरान होने वाले परिवर्तन वंश्याकति के योगी होते हैं उत्परिवर्तन निम्रप्रकार के हो सकते हैं पहला है जीन उत्परिवर्तन हाँ में ऐस्टन के डिन ऐने का प्रतिकहर Kitchen होसा है और प्रatit करण अर्था होता है अपनी प्रति बनाना होता है अपने जैसी प्रति अर्प Coalition होता है समानेता यह प्रिया बिल्कुल सही या प्रूटी रहित संपन होती है किन्तु कभी-कभी प्रतिकृति निर्मान प्रूटी पूर्ण हो जाता है जैसे एक या अधिक नाइट्रोजन छारकों के युगमू में नाइट्रोजन छारक क्या होते हैं एडिनीन, थाइमीन, साइटोसिन, गुवानीन जो की प्यूरी मेडिन्स और प्यूरी मेडिन्स कहलाते हैं इनके जो यूगम होते हैं जो पेर्स होते हैं उनको प्यूरी मेडिन्स या प्यूरी मेडिन्स कहते हैं इनके पेर्स में या यू उब्मों का अनुक्रम ही जीन की विश्चता होती है अतह इसमें परिवर्तन ही जीन उत्परिवर्तन कहलाता है दूसरे प्रकार का होता है बहुरूपी उत्परिवर्तन यदि जीन जिन में उत्परिवर्तन हुआ है एक या अधिक लक्षण को पूर्व की अपेक्षा बेन प प्रकार से प्रफावित करता है तो इन्हें बहु रूपी उत्परिव Lewis n कहते हैं है तीसरे प्रकार का होता सूप तो परिवर्वर्थन को कुछ उत्परिवर्थनों से जीन की कारे छमता समात्थ हो जाती है जबकि कुछ जीन उत्परिवर्थनों के होने से भी कोई विशिष्ट परिवर्थन नहीं द्रश्टिगत होते इन्हें सूप्त उत्परिवर्थन कहते हैं चौथा अग्रगामी उत्फरिवर्थन ऐसे उत्परिवर्थन जो जीन की अभीव्येक्ति की अग्रगामी दिशा में कारे करने हैँ तूँ शक्रिय बनाएं उसे अग्रगामी उत्परिवर्थन कहते हैं पांचने प्रकार का उत्परिवर्थन क्या है प्रतीप प्रतीप या प्रतीप का आर्थ होता है उल्टा रिवर्ट प्रतीप या प्रतिगामी उत्परिवर्थन ऐसे उत्परिवर्थन जो उत्परिवर्थनी को सामानेजीन में परिवर्थित करते हैं उन्हें प्रतीप या प्रतिगामी उत्परिवर्थन कहते हैं प्रतिगामी का आर्थ होता है पीछे की और उल्टा जाना तो ऐसे उत्परिवर्थन जो उत्परिवर्थनी को सामानी चींज में परिवर्थित करते हैं उन्हें प्रतीव उत्परिवर्तन कहते हैं। खातक करते हैं। जीन से जीव की मृत्ति हो जाती है। ऐसे उत्परिवर्तन गहा तक उत्परिवर्तन क्या लगते हैं सात्में प्रकार का उत्परिवर्तन क्या है दिर्ग एवं सुक्ष्म उत्परिवर्तन जीन में हुए परिवर्तन के कारण व्यापक इस्तर पर लक्षणों में परिवर्तन होने पर दिर्ग तथा अल्प इस्तर पर परिवर्तनों के आधार पर महा विभाजन किया गया है कि आधार पर यह विभाजन किया गया है जीन में हुए परिवर्तन के करण व्यापक इस्तर पर लक्षुडों में परिवर्तन होने पर दिर्ग तथा अल्प इस्तर पर परिवर्तनों के आधार पर यह विभाजन किय गया है और आठ्वें प्रकार का उत्परिवर्थन होता है प्रेरित उत्परिवर्थन सामाने था उत्परिवर्थन प्रकृति में सुमेव तथा कभी कभी होते हैं किन्तु लैप्स में प्रयोक्षालों में कुछ तक्निकी द्वारा इने किसी जीव में इक्षानुसा उत्प डी एने में जो नाइट्रोजन बेसिस की सिक्वेंसे से उनको हम अपनी शानुसार परिवर्तित कर दें जैसे अभी माना जा रहा है कि कोविट-19, कोरोना वायरस, सार्स, सीओ, वीटू यह सिंथेटिक वायरस है या प्रेरितुत परिवर्तन के द्वारा निर्मिच किया गया इसकी टेक्निक प्रेडित परिवर्तन ही है अगर या लेब में बनाएगया है तो कोशिवीवाजिन के तोरां den के तोराण क्रोमोसोंज का पुनूरुत पाधन किया जाता है क्रोमोसोंज अर्थाथ गुनोषूत्रों का पुनुरुत पादन मतलब प्रोडक्शन किया जाता है गुण सुत्रों के पुनुरुत पादन में तुरूटी से ही अनेक परिवर्तन लक्षण प्रारूप में प्रकाट हो जाते हैं जब किसी चीज़ के हम प्रोडक्शन करते हैं कॉपी बनाते हैं तो किसी भी बैलोजिक हो जाती है तो इस त्रूटिस रूप अनेक परिवर्बरत लखषण प्रारूप में मतलब स्मूड्र होने वाले परिवर्बर energy नहीं तक तो यह था इस उध्षजान्गरी धन्यवाल के आ nos